सहारनपुर के अंदर चुनावी बिसात के बीच अब बड़े नेताओं का सहारनपुर का दौरा शुरू हो गया है, जिनमें दिनेश गुर्जर जी का भी नाम है, जो कि samajwadi party के प्रदेश सचिव हैं। देहात पर चुनावी प्रचार के लिए निकले हैं और akhilesh yadav से हरी झंडी मिल चुकी है कि जाइए प्रदेश के अंदर अब चुनावी प्रचार कीजिए। दिनेश गुर्जर जी इस वक्त हमारे साथ हैं। दिनेश गुर्जर जी, स्वागत करता हूं आपका।
नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दिनेश जी, अब क्या चुनावी प्रचार में यहाँ पर हैं, किस तरीके से देख रहे हैं सहारनपुर को, कौन-कौन से गांव में दौरे लगे हैं, हरी झंडी मिल चुकी है ऊपर से?
कल मैं आया था सहारनपुर और कल सहारनपुर देहात में आशु मलिक जी के लिए कुछ गांवों में चुनाव प्रचार किया था। आज भी उन्हीं की विधानसभा में पुनः जो हमारे समाज के गांव हैं, अभी हमारे साथी सुदेश गुर्जर, नवाब सिंह, बहुत सारे साथियों के साथ अभी हम पुनः अपने समाज के गांव में जाने के लिए तैयार हैं। और आशु मलिक जी का चुनाव अच्छा है, वो अच्छा लड़ रहे हैं। और सहारनपुर में जो मैंने मालूम किया, साथियों से बात हुई और पार्टी के नेताओं से बात हुई, सहारनपुर में सातों की सातों सीटों पे गठबंधन के प्रत्याशी बहुत मजबूती से चुनाव लड़ रहे हैं।
तो दिनेश गुर्जर जी, एक सवाल ये भी है कि चौधरी रुद्रसेन भी चुनाव लड़ रहे हैं, उनके छोटे भाई इंद्रसेन जी गंगोह से, उधर आपने जो प्रत्याशी यहाँ पर घोषित किए हैं और जो samajwadi party के अंदर भी दो दिन से जो अंतर्कलह चल रही थी देवबंद सीट को लेकर, कहीं इसका नुकसान तो नहीं होगा ज़िले के अंदर?
देखिए, आदरणीय रुद्रसेन साहब वो हमारे समाज के ही नहीं, सहारनपुर के बड़े नेता हैं। और गुर्जर समाज में मुझे कोई ये कहने में गुरेज नहीं है कि अगर वोट किसी के पास हैं, सब लोग अपने अपने क्षेत्र में अपना अपना वजूद रखते हैं, परंतु आदरणीय रुद्रसेन जी हमारे समाज के बड़े नेता हैं। उनके पिताजी चौधरी साहब उत्तर प्रदेश के बड़े नेता थे, तो रुद्रसेन जी चुनाव जीतेंगे। उनके भाई इंद्रसेन जी मैदान में हैं, वो चुनाव जीतेंगे और इस बार वो बहुत कड़ी मेहनत कर रहे हैं, तो हम समझते हैं भगवान उनकी मदद करेंगे।
आप देहात पर चुनावी प्रचार के लिए आए हैं, एक तरफ जहां जगपाल सिंह जो पहले बसपा से विधायक रह चुके हैं, आशु मलिक जी अब वहां चुनावी प्रचार में हैं, अजब सिंह बसपा से हैं, तो ऐसे में किस तरीके से देख रहे हैं, समीकरण कैसे बनेगा समाजवादी का देहात पर जीत का?
समीकरण आशु मलिक जी, मैं आपको बताता हूँ, बहुत अच्छे इंसान हैं। जब भी वो सरकार में रहे, पावर में रहे, उन्होंने गरीबों की, पिछड़ों की, दलितों की सबकी मदद की। उन्होंने बहुत सारे गरीब साथियों की बहन बेटियों की शादी कराई। आशु मलिक जी के दिमाग में कभी नहीं था पहले कि मुझे सहारनपुर देहात से चुनाव लड़ना है। सहारनपुर में आशु मलिक जी बारह सालों से आते जाते रहते हैं। आशु मलिक जी ने हमारे यहाँ बुलंदशहर में, गाजियाबाद में और आपके गौतम बुद्ध नगर में जहाँ जहाँ भी जिसकी वो सरकार में रहते हुए मदद कर सकते थे उन्होंने मदद की और इसी का उनको फल मिलेगा। और देहात जो विधानसभा है वो samajwadi party का गढ़ है और एक अच्छा गुलदस्ता बना करके हमारे मुस्लिम भाई भी हैं, गुजर भी हैं, यादव भी हैं, सैनी भी हैं और आपके एससी भाई भी हैं, सब लोगों को लेकर के वो चुनाव लड़ रहे हैं और सब लोगों को लेकर के एक अच्छा गुलदस्ता बनेगा और वो गुलदस्ता बन के उनको चुनाव जिताएगा। आशु मलिक बहुत ही मेहनत कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा चुनाव लड़ रहे हैं, सबको साथ लेकर के चल रहे हैं। और मैं तो जो हमारे समाज के, गुजर समाज के जो नेता हैं samajwadi party में, मैं ख़ास तौर से उनसे कहना चाहता हूँ कि हमें बहुत मेहनत करके सारे गठबंधन के प्रत्याशियों की मदद करनी है ताकि हमारी पहचान, हमारे समाज की पहचान बन सके और बची रहे।
देहात के अंदर आप अपने समाज में जाएंगे, गुर्जर समाज में प्रचार करेंगे, आपको लगता है कि एक तरफ जहां बीजेपी है, देश की बात, हिंदुत्व, राम मंदिर इनकी बात करती है, तो वहीं samajwadi party की सरकार पर सत्ता पक्ष के लोगों ने आरोप लगाया कि गुंडागर्दी हो रही है, अमन चैन नहीं है, तो ऐसे सिचुएशन में आपका समाज खड़ा होगा सपा के साथ?
देखिए, ये आपका सवाल बहुत अच्छा है। समाज की बात मैं आपको बता दूं, मैं बहुत लंबे समय से samajwadi party में काम करता हूं, विभिन्न विभिन्न पदों पर रह चुका हूं। samajwadi party ने हमेशा गुजरों को सम्मान दिया। पिछली सरकार थी हमारी, आदरणीय नेताजी और अखिलेश जी ने राज्यसभा के सांसद बनाए। राम शकल जी चुनाव नहीं लड़े थे, उनको एमएलसी बनाया, मंत्री बनाया। आदरणीय वीरेंद्र सिंह जी हमारे समाज के बड़े नेता, उनको एमएलसी बनाया, भाटी जी को बनाया, मेरे को बनाया, अतुल प्रधान को बनाया, सुबोध नागर को बनाया, यहाँ पे जगपाल दास जी को पावर में रखा। बहुत सारे हमारे सब जो समाज के लोग थे उनको बनाया। अब आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री akhilesh yadav जी ने उनसे गुजर सभा के कुछ हमारे साथियों ने चिट्ठी लिखी थी, हम सब लोगों ने जयंत चौधरी जी को भी चिट्ठी लिखी थी कि हमारे समाज को ज़्यादा से ज़्यादा टिकट दिए जाएं। गठबंधन के अभी बारह टिकट गुजर समाज को उन्होंने दिए हैं, जिसका मैं आपको आपके बारे में आपको सब कुछ जानकारी है। बारह टिकट दिए हैं, आज तक किसी पार्टी ने इतने टिकट गुजरों को नहीं दिए हैं। इसलिए हमारा समाज जो बारह टिकट गठबंधन के हमारे दोनों नेताओं ने हमें दिए हैं, उनका हम पे एहसान है और हम उस एहसान को तो नहीं उतार सकते, परंतु कहीं ना कहीं हम एक वोट दे करके उनके एहसान को चुका सकते हैं। तो हमारा समाज उनको वोट देगा, उनके गठबंधन के प्रत्याशी को वोट देगा। हम सब लोग बहुत कड़ी मेहनत कर रहे हैं।
आप बुलंदशहर से आते हैं, बुलंदशहर में आप, क्या आपने कहीं टिकट की मांग नहीं की थी चुनाव लड़ने की, या मांगा था टिकट किसी और को दे दिया गया? क्या परिस्थिति बनी और क्या माहौल है बुलंदशहर में samajwadi party का?
देखिए, बुलंदशहर में जहाँ से मैं टिकट मांग रहा था, अनूप शहर विधानसभा है, वहाँ से मैंने भी टिकट मांगा था। होशियार सिंह पूर्व विधायक हैं, उन्होंने टिकट मांगा और अनिल चरौरा जी ने टिकट मांगा, हिमायत जी ने टिकट मांगा, मतलब बहुत दर्जनों साथी, कुसुम शर्मा, उन्होंने टिकट मांगा। परंतु क्या कि एक राष्ट्रीय लेवल पे के नेता शरद पवार जी ने एक सीट आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से मांग ली, वो सीट उस गठबंधन में चली गई। इसलिए हमने जो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने फैसला कर दिया उसको सबने स्वीकार किया और अनूप शहर पे हम जो राष्ट्रवादी क्रांति पार्टी है उनके प्रत्याशी के के शर्मा हैं, उनको चुनाव बहुत मजबूती से लड़ा रहे हैं। सदर पे जो हमारे गठबंधन के प्रत्याशी है यूनुस भाई, वो बहुत मजबूती से चुनाव लड़ रहे हैं। सिकंदराबाद पे राहुल यादव बहुत अच्छा चुनाव लड़ रहे हैं, वो जीत की तरफ जाएंगे, जीतेंगे। श्याना एक बहुत मजबूत हमारे उम्मीदवार हैं, पूर्व विधायक हैं दिलनवाज जी, वो चुनाव जीतने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। और बुलंदशहर में खुर्जा, डिबाई, शिकारपुर पे बुलंदशहर के बहुत पुराने नेता आदरणीय प्रोफेसर किरणपाल सिंह जी चुनाव लड़ रहे हैं गठबंधन से, और वो बहुत ईमानदार, बहुत मजबूत पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जाने जाते हैं। तो बुलंदशहर में हमारी सारी सीटें बहुत मजबूत हैं और हम बहुत ज़्यादा, बहुत ही मजबूती से मेहनत करके सारी सीटें जीतने का प्रयास करेंगे।
एक अंतिम सवाल ये है दिनेश गुर्जर जी, अभी कुछ दिन पहले दादरी के अंदर मिहिर भोज का प्रकरण हुआ था, उसको लेकर ये कहा गया कि गुर्जर समाज योगी सरकार से नाराज़ है, लेकिन उसके बाद वो जो कमेटी बनाई गई थी वो कहीं दिखाई नहीं दी, सब अपनी अपनी राजनीति पर लग गए। ऐसा प्रतीत हुआ कि सब विपक्ष एक मंच पर आ गया है उस पूरे प्रकरण में। तो अब क्या इफेक्ट होगा उसका, उस पूरे जो आपने कमेटी बनाई थी उस पूरे प्रकरण का इस राजनीति में?
सचिन जी देखिए, जो दादरी का मीर भोज प्रकरण था वो हमारे समाज के लिए काला अध्याय था। आदरणीय मुख्यमंत्री जी का जो रवैया था वो अच्छा नहीं था।
और उसमें एक बड़ा आंदोलन हुआ, कमेटी बनी, सब लोग उस आंदोलन में थे। देखिए, कमेटी बनी, कमेटी अपना काम कर रही है, काम करती है, परंतु अभी चुनाव आ गया तो बहुत सारे ज़्यादा लोग राजनीतिक लोग हैं, विभिन्न विभिन्न पार्टियों से उस कमेटी में लोग हैं, सब लोग अपने चुनाव में लग गए। परंतु ऐसा नहीं है कि हमारा समाज या हम उस दर्द को, उस अपमान को भूले हैं। गुर्जर समाज, गुर्जर सम्राट मीर भोज का जो अपमान हुआ उसका बदला जहाँ जहाँ भी चुनाव हो रहा है, दस तारीख को कुछ सीटों पर चुनाव है, फिर दूसरे चरण में चौदह चौदह तारीख को चुनाव है। दादरी में जहाँ का प्रकरण है, भाई स्कूल हमारा, ज़मीन हमारी, मूर्ति हमने अपने पैसे से लगाई, सब कुछ गुजरों का, और माननीय मुख्यमंत्री जी आकर के किसी बड़े नेता के इशारे पे या अपने समाज के इशारे पे और गुजर शब्द को हटवा दें, ये गुजरों के लिए बहुत दुर्भाग्य था, दुर्भाग्यपूर्ण था और हमेशा ये समाज के लिए एक कलंकित था, जिसको हम सरकार में आएंगे। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा है, हम बहुत बड़ी गुजर सम्राट मीर भोज की एक मूर्ति गौतम बुद्ध नगर में लगवाएंगे। और जो वहाँ पे हमने पार्टी के प्रत्याशी दिए हैं, राजकुमार भाटी, आप तो सारे देश सारे प्रदेश के बारे में सब कुछ जानते हैं। आप जब वो आंदोलन था वहाँ पे हर समय खड़े थे, सब कुछ आप दिखा रहे थे, देख रहे थे। राजकुमार भाटी samajwadi party और गठबंधन के प्रत्याशी हैं वहाँ। आप मालूम करना उनकी क्या मतलब उनको जनता ने सिर पे बैठाया हुआ है और वो एक तरफा चुनाव जीत रहे हैं। और मुझे ये कहने में कोई संकोच भी नहीं है कि जो बीजेपी के प्रत्याशी हैं, जिस गांव में जाते हैं और जिस गोत के वो हैं, जिस गोत पे चुनाव लड़ रहे थे, नागरवाद नागरवाद करके, उन नागरों के गांव में भी उनको घुसने नहीं दे रहे हैं। राजकुमार भाटी का इतना इतना मदद पैसे से भी कर रहे हैं, वोटे से भी कर रहे हैं। और देखिए, गुजरों के लिए सबसे बड़ी बात यह है कि हमको अगर बदला लेना है ना सरकार से, तो हम आज मौका है वोट दे करके उनके खिलाफ बीजेपी को हरा करके ही उनको बता सकते हैं कि हमारे समाज का आपने अपमान किया, हमने आपको यहाँ पहुँचाया। बराबर में जेवर की सीट पे अवतार बढ़ाना मजबूत चुनाव लड़ रहे हैं, तो इसलिए हम लोग भूले नहीं हैं उस प्रकरण को, याद है और हमेशा हमें याद रहेगा। जब हमारे माताएं, बहनें 10 तारीख को दादरी में, बुलंदशहर में, पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, चाहे अतुल प्रधान हो, चाहे और भी हमारे गठबंधन के प्रत्याशी हों, कोई भी हो, गुलाम मोहम्मद हो, वहाँ भी हमारे बहुत समाज के वोट हैं। सब लोग चोट करेंगे और सबको जिताएंगे। शाहिद मंजूर के यहाँ हमारी यही स्थिति है, शाहिद मंजूर साहब के यहाँ हमारे समाज के बहुत वोट हैं, वो सब उनके साथ हैं। तो गुर्जर समाज उस बात को भूला नहीं है और बहुत मजबूती से गठबंधन की मदद करेंगे। और मेरी सबसे अपील भी है कि सब लोग गठबंधन की मदद करें और बीजेपी को हरा करके हम जब राष्ट्रीय अध्यक्ष जी सरकार में आएंगे तो बहुत मदद करेंगे। और इस बार एक बात और बता दूं मैं आपको कि जो बात आपने कही कि भाई कानून व्यवस्था, तो देखिए ये सवाल सब जगह आता है, कुछ कुछ लोग उठाते हैं, बीजेपी के लोग उठाते हैं।
जी।
कानून व्यवस्था के लिए हमने 100 डायल सबसे अच्छा रेस्पॉन्स वाला सिस्टम जो था वो लगाया। इस बार हम सरकार में आएंगे, कोई हो चाहे किसी जात का हो, किसी धर्म का हो, अगर गलत करेगा तो कानूनी कार्रवाई होगी। और जो इन्होंने शासन प्रशासन लॉ एंड ऑर्डर दिया है, हम उससे इन्होंने 20 दिया है तो हम 25 देंगे।
चलिए, ये थे दिनेश गुर्जर जी, प्रदेश सचिव samajwadi party, जिन्होंने पश्चिम के अंदर samajwadi party की क्या स्थिति है, चाहे नोएडा, दादरी, बुलंदशहर, मेरठ या फिर सहारनपुर हो, तमाम मुद्दों पर अपनी राय रखी है। और गुंडागर्दी को लेकर जो सवाल samajwadi party पर उठते हैं उस पर भी इन्होंने कहा कि 20 से 25 अच्छी कानून व्यवस्था देने का काम samajwadi party करेगी। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही।